दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel PM classes में। मैं प्रवीण कुमार जैन आज आपके लिए पुनः सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में अत्यंत आवश्यक संधि प्रकरण प्रश्नों को लेकर आया हूं। दोस्तों इस वीडियो में चौवन प्रश्नोत्तर हैं। आप यदि संस्कृत व्याकरण से संबंधित अध्ययन कर रहे हैं और किसी भी संस्कृत से संबंधी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों आपके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और देखने के साथ साथ हमारे चैनल PM CLASSES को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो पहुंच सके। तो आइए दोस्तों देखते हैं संस्कृत के संधि प्रकरण में से चौवन प्रश्नोत्तरों को। पहला प्रश्न है, संधि शब्दस्य व्युत्पत्ति अस्ति। संधि शब्दस्य व्युत्पत्तिरस्ति, संधि शब्द की व्युत्पत्ति है। संधि शब्दस्य व्युत्पत्ति समुपसर्गात् दुधाय धा धातोः की प्रत्ययन अभवत। दोस्तों संधि शब्द जो बना है समुपसर्ग पूर्वक धा धातु से की प्रत्यय करने पर, उपसर्गे घो की, इस सूत्र के द्वारा की प्रत्यय करने पर यह संधि शब्द निष्पन्न हुआ है। तो आगे देखते हैं संधि के भेद वगैरह बताएंगे। सिद्धांत कौमुद्याः तृतीय प्रकरणमस्ति। सिद्धांत कौमुदी का तृतीय प्रकरण है। तो सिद्धांत कौमुदी का तृतीय प्रकरण जो है वह है संधि प्रकरणम। संधि प्रकरणम तृतीय प्रकरण है। पहला प्रकरण है संज्ञा प्रकरण, दूसरा है परिभाषा प्रकरण, तीसरा है संधि प्रकरण। तो सिद्धांत कौमुदी जो कि आचार्य भट्टोजी दीक्षित ने लिखी थी, इसका तीसरा प्रकरण संधि प्रकरण है। संदेह रपरम नाम किम, संधि का अपर नाम क्या है, अन्य नाम क्या है? तो संधि का अन्य नाम है संहिता। संहिता इसका सूत्र भी है दोस्तों, परः सन्निकर्षा संहिता, परः सन्निकर्षा संहिता, यह सूत्र है। अगला प्रश्न है, अच लघु सिद्धांत कौमुद्याम, लघु सिद्धांत कौमुद्याम प्रथमः संधिरस्ति। लघु सिद्धांत कौमुदी में प्रथम संधि है। तो लघु सिद्धांत कौमुदी में प्रथम संधि कौन सी है? तो दोस्तों वह है अच संधि। अच संधि, इसके बाद हल संधि, इसके बाद हो, होती है विसर्ग संधि। तीन संधि लघु सिद्धांत कौमुदी में है। और दोस्तों सिद्धांत कौमुदी से देखें, वैयाकरण सिद्धांत कौमुदी से देखें तो उसको संधि को पांच भागों में बांटा है, पंच संधि जिसे कहते हैं। पंच संधि में पहले अच संधि, फिर उसके बाद प्रकृति भाव संधि, फिर उसके बाद हल संधि, उसके बाद विसर्ग विसर्ग संधि और एक होती है स्वादि संधि। विसर्ग संधि के दो भाग किए हैं, विसर्ग संधि के एक विसर्ग संधि और एक स्वादि संधि। अगला प्रश्न है, मुख्य रूपेण संधि कति भेदाः, मुख्य रूप से संधि के कितने भेद हैं? भेद हैं तो मुख्य रूप से संधि के भेद हैं त्रयः, तीन भेद हैं जो ऊपर बताए हुए हैं, अच संधि, हल संधि और विसर्ग संधि। संधि के त्रयो भेदा, संधि के तीन भेद कौन से हैं? तो वही नाम दोस्तों यहाँ पर आ गए हैं, अच संधि, हल संधि और विसर्ग संधिश्चेति, विसर्ग संधि। यह तीन मुख्य भेद संधि के हैं।
अगला प्रश्न है, अच संधेह रपरम नाम किम? अच संधि का दूसरा नाम क्या है? तो अच संधि का दूसरा नाम है स्वर संधि, स्वर संधि। हल संधेह रपरम नाम अस्ति। हल संधि का दूसरा नाम क्या है? तो हल संधि का दूसरा नाम है व्यंजन संधि, व्यंजन संधि। कह अच संधि, अच संधि किसे कहते हैं? तो अच संधि की परिभाषा यहाँ पर बताई जा रही है, द्वयोः स्वरयोः सम्मेलनेन यत् विकारं परिवर्तनं वा भवति तस्य नाम एव स्वरः अच व संधिरस्ति। दो स्वरों के सम्मेलन से जो परिवर्तन होता है उसी का नाम अच अथवा स्वर संधि है। अगला प्रश्न है, स्वर संधेः कति भेदाः? स्वर संधि के कितने भेद हैं? तो स्वर संधि के नव, नौ भेद हैं। नौ भेद दोस्तों स्वर संधि के बताए गए हैं। स्वर संधेह भेदानाम नामानि, स्वर संधि के भेद के नाम क्या हैं? तो वह नौ भेद इस प्रकार हैं। पहला है यण संधि, दूसरा अयादि संधि, तीसरा गुण संधि, चौथा वृद्धि संधि, पांचवा दीर्घ संधि, छठवां पूर्वरूप संधि, सातवां पररूप संधि, आठवां अवंगादेश संधि और नवा प्रकृति भाव संधि। दोस्तों यह इसकी संख्या अलग-अलग भी हो सकती है, कई लोग आठ ही मानते होंगे, अवंगादेश को नहीं मानते होंगे, या फिर कई लोग छः ही मानते हैं। जो हिंदी में चलता है या फिर टेंथ तक की जो संस्कृत की बुक में चलता है वह छः ही चलता है, पूर्व रूप संधि तक। पर रूप प्रकृति भाव ये कुछ भी संधि उन्होंने अलग से नहीं बताई हैं। तो इस प्रकार दोस्तों अलग-अलग भेद हो सकते हैं, लेकिन टोटल जो भेद हैं वह नौ भेद बताए गए हैं। अगला प्रश्न है विष्णु प्लस आज्ञा, विष्णु प्लस आज्ञा यह यहाँ पर संधि होकर के क्या बनेगा? तो दोस्तों यहाँ पर संधि हो जाएगी और उ के स्थान पर हो जाएगा वा, आधा वा और आ मिल जाने के बाद बन जाएगा विष्णुवाग्यः, विष्णुवाग्यः। यण संधि दोस्तों यहाँ पर है एको यणचि सूत्र के द्वारा। अगला प्रश्न है यण विधायकम सूत्रमस्ति, यण विधायक सूत्र है, तो यण विधायक सूत्र जो ऊपर यण संधि थी वह उसी का सूत्र आ गया है एको यणचि, एको यणचि, यह यण विधायक सूत्र है। अगला प्रश्न है नायकः इत्यत्र का संधि विच्छेदः, नायका इसका संधि विच्छेद क्या है? तो नई प्लस अकः नायकः, नई में जो आई है आई के स्थान पर हो जाएगा दोस्तों आय आदेश, और आई के स्थान पर आय होने से बन जाएगा नायकः, नायकः। तो नई प्लस अकः नायका। यहाँ पर जो संधि है दोस्तों वह है अयादि संधि, अयादि संधि एचो यवा यावा सूत्र के द्वारा यहाँ पर अयादि संधि हुई है। अगला प्रश्न है पवनः, पवनः इति शब्दे कः संधि, पवन शब्द में कौन सी संधि है? तो पवन शब्द में दोस्तों है अयादि संधि, पो प्लस अनः पवनः, पू धातु से यहाँ पर पवन शब्द ए बना हुआ है, पो प्लस अनः पवनः, अयादि संधि यहाँ पर है।
अगला प्रश्न है, अयादि विधायकम सूत्रमस्ति। अयादि संधि विधायकम सूत्रमस्ति तो अयादि संधि विधायक सूत्र है एचो यवा यावह, एचो यवा यावह, यह अयादि संधि विधायक सूत्र है। अगला प्रश्न है, विजयः विजयः इत्यत्र कः संधि विच्छेदः? विजयः इत्यत्र कः संधि विच्छेदः? विजय का संधि विच्छेद क्या है? तो विजय प्लस अह, यह दोस्तों संधि विच्छेद है और एक स्थान पर हो जाएगा अय, अयादि संधि इसमें है। इसी सूत्र के द्वारा एचो यवा यावा सूत्र के द्वारा एक स्थान पर हो जाएगा अय और बन जाएगा विजय, और आ मिलकर के या भी पूरा हो जाएगा और बन जाएगा विजय। अगला प्रश्न है, गणेशः इत्यत्र कः संधि? गणेशः में कौन सी संधि है? तो गणेशः में जो संधि है वह है गुण संधि। गुण संधि इसका विग्रह क्या होगा? तो गण प्लस ईसः गणेशः, यहाँ गण प्लस ईसः आ और ई मिल करके ए हो गया है और गुण संधि दोस्तों यहाँ पर है, आद गुणा सूत्र के द्वारा गुण संधि होती है। अगला प्रश्न है, गुण संधि विधायकम सूत्रमस्ति। गुण संधि विधायक सूत्र कौन सा है? तो गुण संधि विधायक सूत्र है आदगुण, आदगुण। गुण संधि विधायक सूत्र आदगुण है, तो यह आदगुणा सूत्र, इससे गुण संधि होती है। अगला प्रश्न है, माललकारः, माललकारः इत्यत्र कः संधि विच्छेदः? माललकारः यहाँ पर इसका संधि विच्छेद क्या है? तो यहाँ का जो संधि विच्छेद इसका है माला प्लस ऋकारः। यहाँ पर दोस्तों आ और री दोनों मिलकर के अल आदेश हुआ है, दोनों मिलकर के अल आदेश अल हो जाएगा और यहाँ पर जो संधि है वह है गुण संधि। दोस्तों हमेशा आ या बड़े या दीर्घ आ के बाद ई उ री री ये चार वर्ण हों, आ के बाद ई उ री री ये चार वर्ण हों तो वहाँ पर दोस्तों होती है गुण संधि। और आ के बाद यदि ए आई ओ औ हों तो वहाँ पर होती है वृद्धि संधि, उसका प्रकरण आगे बताएंगे। अगला प्रश्न है, शैव इत्यत्र कः संधि विच्छेदः? शैव इस इत्यत्र यहाँ पर संधि विच्छेद क्या है? तो दोस्तों शैव में संधि विच्छेद है सा प्लस एव। यहाँ पर दोस्तों हम देख सकते हैं आ के बाद ए है और आ के बाद यदि ए ओ आई औ हो तो होती है वृद्धि संधि। तो यहाँ पर दोस्तों है वृद्धि संधि और वृद्धि संधि विधायक सूत्र है वृद्धि रेचि, वृद्धि रेचि। अगला प्रश्न, वृद्धिरादेशः केन सूत्रेण भवति? तो वृद्धिरादेशः जो वृद्धि आदेश होता है वह होता है वृद्धि रेचि इति सूत्रेण, वृद्धि रेचि सूत्र के द्वारा, वृद्धि रेचि सूत्र के द्वारा वृद्धि संधि होती है। अगला प्रश्न, वृद्धि संधिरुदाहरणम स्वैरिणी इत्यस्य संधि विच्छेदम वदतु। वृद्धि संधि का जो उदाहरण है स्वैरिणी, इसका संधि विच्छेद क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर वृद्धि संधि हुई है और गुण संधि को बाद करके यहाँ पर वृद्धि संधि हुई है। गुण संधि को हटा करके यहाँ पर वृद्धि संधि हुई है। तो स्वा प्लस ईरिणी, यहाँ पर यह इसका विच्छेद है, स्वा प्लस ईरिणी। आ और ई मिल करके दोस्तों वैसे ए होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर आई हुआ है। यह एक अलग से सूत्र है, स्वादि रे ऋणो, उस सूत्र के द्वारा यहाँ पर वृद्धि संधि यहाँ पर हुई है। तो स्वैरणी यह इसका यह विग्रह है, स्वा प्लस ईरिणी। अकः सवर्णे अचि परे पूर्वपरयोः कः संधिर्भवति? अकः सवर्णे अचि परे पूर्वपरयोः कः संधि भवति? अकः अक से परे सवर्ण अच के रहने पर पूर्व पर के स्थान पर कौन सी संधि होती है? अक प्रत्याहार के बाद सवर्ण अच हो, सवर्ण मतलब समान वर्ण, जैसे आ के बाद आ, ई के बाद ई, उ के बाद उ, री के बाद री, इस प्रकार समान वर्ण हो अच के रहने पर पूर्व पर के स्थान पर कौन सी संधि होती है? तो वह होती है दोस्तों दीर्घ संधि। अक आई उण रि लिक, रि लिक तक यह दोस्तों अक प्रत्याहार बनता है। तो आ ई री, आ ई उ री री, इन पांच वर्णों में ही यह संधि लागू होगी। आगे ए आई ओ औ में लागू नहीं होगी। ए के बाद ए भी होगा तो वहां पर दीर्घ संधि दोस्तों नहीं होगी, यह ध्यान रखने योग्य बात है। यहाँ पर अक बोला है, अक मतलब आ ई उ री री, ये पांच वर्ण ही इसमें आएंगे। दीर्घ संधि का यह सूत्र है अकः सवर्णे दीर्घा। आगे जो बता रहे हैं दीर्घ संधि विधायकम सूत्रम वर्तते। दीर्घ संधि विधायक सूत्र कौन सा है? तो दीर्घ संधि विधायक सूत्र है अकः सवर्णे दीर्घा। अकः सवर्णे दीर्घा, अक के सवर्ण अच बाद में होने पर दीर्घ संधि होती है। अगला प्रश्न है दीर्घ संधि एकम उदाहरणम, एकम उदाहरणम, दीर्घ संधि का एक उदाहरण। तो रवि प्लस इंद्र रवींद्र, रवि प्लस इंद्रा, यहाँ पर आगे भी छोटी ई है, पीछे भी ह्रस्व ई है, तो दोनों तरफ ह्रस्व ई होने के कारण यहाँ पर रविंद्र यह दीर्घ ई होकर के वृद्धि दोस्तों दीर्घ संधि यहाँ पर हुई है। दीर्घ संधि का यह उदाहरण है रविंद्र। अगला प्रश्न मनीषा इत्यत्र कः संधि, मनीषा यहाँ कौन सी संधि है? तो यहाँ पर दोस्तों पररूप संधि है। मनस प्लस ईसा मनीषा, इस प्रकार विग्रह करके यहाँ पर पररूप संधि हुई है, पररूप संधि। अगला इसका विग्रह भी बताएंगे आगे के प्रश्न में। मनीषा पदस्य संधि विच्छेदो वर्तते, मनीषा पद का संधि विच्छेद क्या है? तो मनस प्लस ईसा मनीषा। अब आगे जो पररूप संधि यहाँ पर हुई उसका विधायक संधि विधायक सूत्र कौन सा है? पररूप विधायकम सूत्रम अस्ति, पररूप विधायक सूत्र है एंगी पररूपम, एंगी पररूपम, यह पररूप संधि विधायक सूत्र है। लेकिन दोस्तों मनीषा में जो संधि हुई है वह अल दूसरे सूत्र से हुई है, वह है सकंद्वादिषु पररूपम वाच्यम। यह एक वार्तिक है सकंद्वादिषु पररूपम वाच्यम। इस वार्तिक के द्वारा यहाँ पर मनीषा, कुलटः, इस पतंजलि, इन सभी में यह सकंद्वादिषु पररूपम वाच्यम वार्तिक के द्वारा ही संधि हुई है। यह मुख्य जो पररूप संधि का सूत्र वह है एंगी पररूपम। अगला प्रश्न है, पतंजलि इत्यत्र कः संधि विच्छेदः? पतंजलि इसका संधि विच्छेद क्या है? तो पतत प्लस अंजलि पतंजलि, वही सकंदादिषु पररूपम वाच्यम सूत्र के द्वारा पररूप संधि यहाँ पर है। अगला प्रश्न, अमु आशाते इत्यत्र संधि पदम भवति। अमु आशाते इत्यत्र इसका संधि पद क्या होगा? तो संधि करने पर क्या बनेगा? तो इसका जो संधि पद होगा वह अमु आसाते ज्यों का त्यों होगा दोस्तों। यहाँ पर जो संधि है वह है प्रकृति भाव संधि, क्योंकि यहाँ पर ये द्विवचन का है। और ईद ऊद एद द्विवचनम प्रग्रह्यम, ईद ऊद एद द्विवचनम प्रग्रह्यम, तो प्रग्रही संज्ञा होकर के प्रकृति भाव संधि यहाँ पर हो जाती है, क्योंकि यह द्विवचन का है और ई उ और ए अंत में इस ए, शब्द के होना चाहिए। तो यहाँ पर उ अंत में है, दीर्घ उ, दीर्घ ई और ए, ए अंत में होंगे तीन वर्ण, तो यहाँ पर प्रकृति भाव संधि हो जाती है। तो अमु आसाते में भी प्रकृति भाव संधि है। अगला प्रश्न है, विष्णोभ इत्यत्र कः संधि? विष्णोभ यहाँ कौन सी संधि है? तो यहाँ पर जो संधि है वह है पूर्व रूप, पूर्व रूपम, पूर्व रूप संधि दोस्तों यहाँ पर है। पूर्व रूप संधि, इसका विच्छेद भी बताएंगे और पूर्व रूप संधि का सूत्र भी अगले प्रश्नों में बता रहे हैं। विष्णोभ इत्यत्र कः संधि विच्छेदः? तो विष्णोभ का संधि विच्छेद क्या है? तो वह है विष्णु प्लस अब, विष्णु प्लस अब, यह संधि विच्छेद है। पूर्व रूप संधि कदा भवति? पूर्व रूप संधि कब होती है? तो इसका भी एक नियम है कि कब यह पूर्व रूप संधि करना चाहिए। पदन पदांताद देंगोति परे पूर्व रूप में एकादेशः स्यात्। पदांत एंग से परे, पदांत मतलब पद के अंत में जिसमें सुबंत या तिगंत प्रत्यय लग गए हों वो पद कहलाता है, और ऐसा पद जिसके अंत में हो वह कहलाता है पदांत। सुप और तिंग प्रत्यय जिसमें लग गए हों, सीधा सीधा यही है कि सुप और तिंग प्रत्यय जिस शब्द में या वर्ण में लगे हों वह पदांत कहलाता है। तो एंग से परे, पदांत एंग से परे, एंग प्रत्याहार में आता है ए और ओ, तो पदांत ए ओ से परे अत, अत मतलब होता है सिर्फ आ, छोटा आ, ह्रस्व आ, तो अत के परे रहने पर पूर्व रूप एकादेश होता है। पदांत ए ओ के बाद छोटा आ हो तो पूर्व रूप हो जाता है। तो यहाँ पर विष्णु में दोस्तों देख सकते हैं पदांत ए ओ था, ओ जो पदांत था और इसके बाद आ था, तो यहाँ पर जो संधि हो चुकी है पूर्व रूप संधि। अगला प्रश्न है, पूर्व रूप संधि कस्य संधिरपवादः? पूर्व रूप संधि किस संधि का अपवाद है? तो पूर्व रूप संधि जो है वह अयादि संधि का अपवाद है, क्योंकि ए ओ के बाद कोई भी व्यंजन, कोई भी स्वर हो तो दोस्तों वहाँ पर एक स्थान पर आए और एक स्थान पर अब आदेश होते हैं, लेकिन यहाँ पर नहीं हुआ, तो यह अयादि संधि का अपवाद है। पूर्वरूप संधि अयादि संधि का अपवाद है। होना चाहिए थी अयादि संधि, लेकिन कुछ विशेष नियमों के कारण यहाँ पर अया-, अयादि संधि को बाद कर पूर्वरूप संधि हुई है। अगला प्रश्न, पूर्वरूप संधि विधायकम सूत्रम अस्ति। पूर्वरूप संधि विधायक सूत्र है एंगः पदांतादति। यह पूर्वरूप संधि का सूत्र है। पूर्वरूप संधि करने वाला सूत्र है एंगः पदांतादति, एंगः पदांतादति। अगला प्रश्न, अमी प्लस ईसाह अत्र संधियुक्तम पदमस्ति। अमी प्लस ईसा, यहाँ पर संधियुक्त पद क्या होगा? तो अमी प्लस ईसा इसका संधि युक्त पद होगा अमी ईसा, ज्यों कहते हैं दोस्तों। यहाँ पर भी प्रकृति भाव संधि है, क्योंकि यहाँ पर भी ई अंत में है और ईत ऊत ए द्विवचनम प्रगृह्यम, ई उ ए द्विवचन में यदि हो तो वहाँ पर प्रगृह्य संज्ञा होकर के प्रकृति भाव संधि होती है। प्रकृति भाव का मतलब यह है कि जैसी उसकी प्रकृति है, जैसा वह है ज्यों का त्यों रहेगा, कोई भी चेंजेस उसमें नहीं होंगे। तो यह प्रकृति भाव है, कोई भी चेंज नहीं होना, कोई भी बदलाव नहीं होना, वह प्रकृति भाव कहलाता है। तो अमीषा में कोई भी बदलाव नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर ये अमी जो है यह द्विवचन का है और ईकारांत है। अगला प्रश्न, अमी ईसा इति पदे कह संधि खलु। अमी ईसा पद में कौन सी संधि है? तो यहाँ पर है प्रकृति भाव संधि, जो कि हम बता चुके हैं। अगला प्रश्न, कहा हल संधि। अब दोस्तों यहाँ पर हल संधि प्रकरण शुरू हो रहा है। कहा हल संधि, हल संधि किसे कहते हैं? तो हल संधि की परिभाषा है व्यंजनैः सह व्यंजनानां स्वराणां च सम्मेलनेन यत् परिवर्तनं विकारो वा उत्पद्यते तस्य विधानमेव हल संधि। व्यंजनों के साथ व्यंजनों तथा स्वरों को मिलाने पर जो परिवर्तन उत्पन्न होता है उसे हल संधि कहते हैं। दोस्तों व्यंजन संधि में एक बात हमें ध्यान रखने योग्य है, स्वर संधि में आगे स्वर ही होगा, प्लस के आगे भी स्वर और प्लस के पीछे भी स्वर होता है। ये स्वर संधि की विशेषता है कि दोनों तरफ स्वर होना चाहिए। लेकिन जो व्यंजन संधि है, व्यंजन संधि में आगे रहेगा व्यंजन, आगे रहेगा दोस्तों व्यंजन, और प्लस के बाद जो होगा वह हो सकता है स्वर या व्यंजन दोनों, स्वर और व्यंजन दोनों हो सकते हैं। तो आप ये बात ध्यान रखें कि व्यंजन संधि जो है आगे तो उसमें रहता है हमेशा व्यंजन और पीछे रहता है स्वर या व्यंजन दोनों। ऐसी विसर्ग संधि में आगे तो रहेंगे विसर्ग और पीछे रहेंगे स्वर या व्यंजन दोनों, लेकिन स्वर संधि में ऐसा नियम नहीं है। स्वर संधि में दोनों तरफ स्वर, स्वर ही होंगे, आगे और पीछे स्वर ही होंगे। तो ये आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न देखते हैं, उद प्लस ज्वलः उज्ज्वलः इति कस्य संधेरुदाहरणम।
उद प्लस जुलह उज्ज्वलः यह किस संधि का उदाहरण है? तो इश्चुत्त संदेह, इश्चुत्त संधि का उदाहरण यह है, इश्चुत्त संधि का। इश्चुत्त संधि विधायकम सूत्रम अस्ति। इश्चुत्त इश्चुत्त संधि विधायक सूत्र है। तो इश्चुत्त संधि विधायक सूत्र है स्तोश्चुनाश्चु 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 यह इश्चुत्त संधि विधायक सूत्र है। इसका नियम यह है दोस्तों कि सकार और तवर्ग के बाद सकार या चवर्ग हो, या फिर सकार और चवर्ग के बाद सकार और तवर्ग हो तो वहाँ पर सकार और चवर्ग हो जाएगा। बदलना इसी को है, बदलना सिर्फ सकार और तवर्ग को है, वो भी सकार और चवर्ग में। तो सकार और तवर्ग को सकार और चवर्ग में बदलना है, यह इसका नियम है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कृष्ण प्लस नह बराबर कृष्ण इत्यत्र कह संधि। कृष्ण प्लस नह कृष्ण, यहाँ कौन सी संधि है? तो यहाँ पर दोस्तों जो संधि है वह है इष्टत्व संधि, इष्टत्व संधि, इष्टत्व संधि यहाँ पर है। इष्टत्व संधि विधायकम सूत्रमस्ति। इष्टत्व संधि विधायक सूत्र कौन सा है? तो इष्टुनाष्टु, इष्टुनाष्टु यह इष्टत्व संधि विधायक सूत्र है। इस सूत्र से सकार एवं तवर्ग के स्थान पर सकार और टवर्ग के योग में, चाहे वो सकार टवर्ग आगे हो चाहे पीछे हो, सकार और टवर्ग के बाद सकार और तवर्ग में से कोई भी वर्ण आ जाएगा तो उसको सकार और टवर्ग हो जाता है। किसको? सकार और तवर्ग को। यह इष्टुनाष्टु स्तोश्चुनाष्टु सूत्र के जैसा ही है। दोनों इष्टत्व और इष्टत्व बराबर हैं, बस इसमें सकार और टवर्ग का योग रहता है, उसमें सकार और चवर्ग का योग रहता है। अगला प्रश्न, ऋच प्लस अंतः ऋजंतः इति कस्य संधेरुदाहरणम। ऋच प्लस अंतः ऋजंता इस यह किस संधि का उदाहरण है? तो ऋच प्लस अंतः ऋजंता यह जस्त संधि का उदाहरण है। जस्त संधि का उदाहरण झलाम जसवंती सूत्र के द्वारा यहाँ पर जस्त संधि हुई है। जस्त संधि विधायकम सूत्रम किम? जस्त संधि विधायक सूत्र कौन सा है? तो वह सूत्र है झलाम जसोन्ते। इस सूत्र से पदांत में झल वर्णों के स्थान पर जस आदेश हो जाता है। जस मतलब होता है तीसरे वर्ण, तो पहले दूसरे तीसरे चौथे वर्ण के स्थान पर तीसरे वर्ण हो जाते हैं वर्ग के। अगला प्रश्न है, संपद धरसा इत्यत्र संधिरस्ति। संपद धरसा यहाँ पर संधि है, तो यहाँ संधि कौन सी है? पूर्व सवर्ण संधि। इसका विग्रह क्या होगा? संपत प्लस हर्षा, संपत ता आधा और हर्षा, संपत प्लस हर्षा संपत धरसा। तो यहाँ पर दोस्तों पूर्व सवर्ण संधि है। पूर्व सवर्ण, पूर्व सवर्ण पहले यहाँ पर जस्तु संधि होगी, संपद हर्षा बनेगा, फिर इसके बाद पूर्व सवर्ण संधि होगी तो संपद धरसा बन जाएगा। इस प्रकार दोस्तों संपद धरसा पूर्व सवर्ण संधि और जस्त संधि दोनों मिलीजुली संधि हैं, लेकिन यहाँ पर मुख्यतः पूर्व सवर्ण संधि की है।
अगला प्रश्न, उत्थानम इत्यस्य पदच्छेदो भवति। उत्थानम इसका पदच्छेद क्या होगा? उद प्लस स्थानम उत्थानम, उद प्लस स्थानम उत्थानम बनता है, यह ध्यान रखने योग्य है। अगला प्रश्न है, अनुस्वारस्य यही कह आदेशः स्यात्। अनुस्वार के बाद यय के रहने पर, यह प्रत्याहार के रहने पर कौन सा आदेश होता है? तो परसवर्ण, अनुस्वारस्य यही परसवर्ण, अनुस्वारस्य यही परसवर्ण। यदि अनुस्वार के बाद यय हो तो अनुस्वार के स्थान पर यय के वर्ग का पंचम वर्ण हो जाता है। उदाहरण के लिए सम प्लस चय संचय। अगला प्रश्न है, तवर्गस्य लकारे परे कह संधि। तवर्गस्य लकारे परे का संधि। तवर्ग के बाद यदि लकार हो, ला हो तो कौन सी संधि होती है? तो उसको हम बोलते हैं परसवर्ण संधि या फिर लत्व संधि। जैसे उत प्लस लेखा उल्लेखा, तत् प्लस लीना तल्लीना। तो इस प्रकार दोस्तों यह यहाँ पर जो संधि है वह है परसवर्ण संधि, इसे लत्व संधि भी कहते हैं। तोरली सूत्र के द्वारा यह संधि होती है। अगला प्रश्न है, तच्छिवः इति पदस्य संधि विच्छेदम किम भविष्यति। तच्छिवा इस पद का संधि विच्छेद क्या होगा? तो तत् प्लस शिवः यह संधि विच्छेद होगा। और इसका फिर विग्रह, इसका अलग-अलग दो संधि दोस्तों इसमें है विग्रह में। तत् प्लस शिवः में पहले तो यहाँ पर श्चुत संधि होगी, श्चुत स्तोस्तु नास्तु सूत्र के द्वारा ता के स्थान पर हो जाएगा चा, तो तच प्लस शिवः बन जाएगा। और इसके बाद फिर सस छोटी सूत्र के द्वारा यहाँ पर सा के स्थान पर छा हो जाएगा। तो इस प्रकार तच्छिवः यह बनेगा। स्मरणीय है कि सस छोटी सूत्र से पदांत झय के बाद सा के रहने पर सा के स्थान पर छा आदेश होता है। तो झय प्रत्याहार के बाद, तो झय प्रत्याहार में यहाँ पर चा भी आ जाएगा, चा इधर हो जाएगा पहले श्चुत, चा होने के बाद फिर यह आ जाएगा सा, सा के स्थान पर हो जाएगा छा, आदेश हो जाता है अट परे विकल्प से। तो अट परे, अट प्रत्याहार में बाद में रहने पर सा के बाद, तो सा के बाद क्या है ई, तो ई अट प्रत्याहार में आता है। विकल्प से होता है दोस्तों, यह एक बार होगा एक बार नहीं होगा। पयांसी इत्यत्र संधिरस्ति, पयांसी यहाँ संधि है, तो यहाँ पर दोस्तों अनुनासिक संधि है, पयांसी में अनुनासिक संधि है, अनुनासिक संधि यहाँ पर अनुनासिक बन गया है। पयान ना के स्थान पर ये बिंदी बन गई है, अनुस्वार अनुनासिक बन गई, तो यहाँ पर अनुनासिक होना चाहिए था दोस्तों, ये थोड़ा सा मिस्टेक है। तो पयांसी में यहाँ पर अनुनासिक संधि है। अगला प्रश्न है, हरिश्चंद्र इति नामनी कह संधि। हरिश्चंद्र इस नाम से कौन सी संधि है? तो हरिश्चंद्र इस नाम में कौन सी संधि है? तो हरिश्चंद्र नाम में जो संधि है दोस्तों वह है विसर्ग संधि। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के रहने पर विसर्ग के स्थान पर होने वाले परिवर्तन को विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे विष्णु प्लस त्राता विष्णुस्त्राता, तो विसर्ग के स्थान पर जो परिवर्तन हुआ है वह सा, सा बन गया है।
तो विसर्ग संधि में दोस्तों हमेशा प्लस के आगे रहेगा विसर्ग और प्लस के पीछे रहेगा स्वर या व्यंजन दोनों। तो यहाँ पर प्लस के आगे तो विसर्ग था और पीछे था व्यंजन, तो यहाँ पर व्यंजन के अनुसार ता के अनुसार यहाँ पर सा बन गया है दंत सकार। अगला प्रश्न, हरि रम्या इत्यत्र संधिच्छेदः, इसका संधि विच्छेद क्या है? हरि रम्या का, तो हरि रम्या का संधि विच्छेद होगा हरि प्लस रम्या, हरि प्लस रम्या, यहाँ पर हरि रम्या यह संधि विच्छेद हो गया। इसको दोस्तों थोड़ा सा अलग अलग लिखेंगे, हरि अलग रम्या अलग, हरि रम्या, तो हरि प्लस रम्या यह संधि विच्छेद है। देवाः गच्छन्ति इत्यत्र किम संधि रूपम? देवाः गच्छन्ति यहाँ पर संधि का रूप क्या है? तो यहाँ पर संधि होकर के विसर्ग का लोप हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर लोप हो जाता है विसर्ग का, और विसर्ग का लोप होने पर हो जाता है देवाः गच्छन्ति। लोपः साकल्यस्य यह जो सूत्र है इसके द्वारा यहाँ पर ये विसर्ग का लोप हो जाता है। अगला प्रश्न है, नमस्ते इति पदस्य संधि विच्छेदम वदतु। नमस्ते इस पद का संधि विच्छेद क्या है? तो नमस्ते पद का संधि विच्छेद है नमः प्लस ते, नमः प्लस ते नमस्ते, विसर्ग संधि इस सब में है। इस प्रकार दोस्तों ये मैंने संधि प्रकरण में से आपके लिए चौवन प्रश्न बताए। दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप अपने कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर बताएं। और दोस्तों आपने हमारे चैनल PM CLASSES को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हमारे अगले संस्कृत से संबंधित वीडियोस और अन्य भाषाओं से संबंधित वीडियोस आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंच सकें। धन्यवाद।